तो सबसे पहले अगर आप देखोगे इसका जो फ्रंट है वही आज भी पुराने लूक में आपको दहने को मिल जाता है काफी बल्की सा बड़ा सा ब्लाक एंड इसमें ग्राफिक्स के काम जो रेड और वाइट ग्रे की कॉंबिनेशन के साथ काम किया गया है फ्रंट का इसमें आपको जो हील्यगें को मिलने वाला है यह आपको मिलने वाला है यह लगाव अगर तो यह आपको फ्लेक्सिबल नहीं है but इसमें आपको टेलिगugg को दने को मिल्या टिंग है यह अपको ठेली जो को मिल जाता है प्लस इसमे'm a puno को मिल रहा है 18-90 को मिलने वाला है और काफी बड़ा इसमें आपको टायरों को मिलने वाल यह 매 Folks बृ Form यह व्रतिनमुरुण तरी हम अऊपको शनति सुर्म नहीं मिलने यह वाल है इसमें tumbler अबने को साइट देखो फॉटरी मिलेगी और में इसमें큼 सब्सक्राइब शारे साउ då टीक है और लुक्स पी काफी प्हाइटर ही ने काफी डी dobr एक पो c ii यह पो मिल जाती है यह प्लस का श्टीकर की का बढ़िया ग्राफिक्स मोमिल जाता है रेड वाइड रेड लंबा silencer देखने को मिलेगा पीछे तक ठीक है उसके अलावा अगर हम देखें तो फ्रंट और रियर में दोनों में ही आपको ड्रम देखने को मिल रही है और सेम टायर साइज है बिश्कूल अग्छ का आपको इसमें आपको तरी ऑád कर शकैंम करता तो ही पीछे ब्रेकिंग एफिसेंसि अ इसके अलाबा अगर हम बात करें जो इसका fuel tank है यह आपको 11 लिटर के fuel tank capacity के साथ देहने को मिल जाता है इसके अगर हम बात करें average की जैसे की 100cc की बाइक है तो approximately 65-70 के आसपास इसकी average आराम सा देहने को मिल जाएगी और इसमें आपको जो सिस्टम देहने को मिलने वाला है यह आपको यहां पर engine का light देहने को मिल रही है प्लस अगर इसमें हम वही किक स्टार्ट वाला जो फिचर रहता है कि मतलब सेल्फ स्टार्ट यह देखिए तो यह एक फिचर मिलेगा जैसे हमारा टेल लेंप जो की काफी बढ़िया वेहतरी देखने को मिल रही है यहां पर रेफ्लेक्टर देखने को मिल रहा है यह है इसका नमप्लेट का प्लस सेम इंडिकेटर देखने को मिलेंगे और यह इसका थमपीसा साउंड और अब इसका मैं आपको engine का sound उसना जाता हूं इसका इंडिन्दा sound आप बार हैं यह आपको प्रॉपर क्रूम में देखने को मिल रहा है सेम आज़ेटर जैसे आपको आलमोस साइड में सारा कुछ देखने को मिल रहा है तो चम चमाता हुआ आपको यह गाड़ी लगती है और इसकी जो मिरर्स है यह भी काफी स्मूद अगलों यहाँ से इंडिय को मिलने वाले हैं सिंपल रहते हैं ओर हम हैके साथ साथ मिलेशन आपको प्लस दोनों ही देखने को मिल जाती है तो दो आप्षन आपको पिलाएнимान यह दोनों ही है उसके बात करें स्पेसिफिक लिश्डेश यहांन आपको ग्रांड प्लस कितन प्लسم को मिलता है तो यह आप देख सकते हैं कि फिति और स्कुलिस लिए य Smite सेमें इस्था दोना मिलता है यह अपको-फेट सटे Bowl मिल को मिलेगी आप देख सकते हैं लृक्रू हग कर सकते हैं ज्यादा दिक्कत आईगे निए ऑगहर हम बात करें तो इसमें आपको जो गेर बॉक्स देखने को मिलने वाला है वो आपको 4-speed constant mash आपको देखने को मिलेगा सारे के सारे 4-4 गेर पीछे को जाएंगे ठीक है पूरी ये पीछे को आपको गेर देखने को मिलेंगे इसमें बाकी जो सबसे बड़िया बात आपने जातर देखियो कि जतनी भी बाइक्स हैं जतनी भी लॉंग टाइम चलने वाली डूरेबिल्टी वाली जो बाइक्स आती है जो ज्यादा एवरेज जती है उनमें आपको यह जो चैन सट कवर है यह हमेरे साथ हैं को मिलता है जैसे कि चै गड़ जो लगा रखा इस काई एक वाट थे लिए को मिल जाता है सब्सक्राइब थे को मिल जाता है इसे फेंघ्र पास ही आपको देने को मिलेगा इसका पावर ठीक है उसके अलावा गर हम बात करें मैक्सिमम जो इसका टॉर्क है वो अरॉंड 8.05 नम का एड़ रेट ऑफ 6,000 आर्पियम पर देने को मिल जाता है FI इंजन देने को मिल जाता है इसमें देने को मिलेगा फोर स्पीड मैने आपको बताई दिया कॉंस्टेंस मैश इसमें गेर बॉक्स देने को मिल जाता है फ्रंट में टेलीसकॉपिक रियर में आपको ट्यून ट्यूमे lol के गफिशन को मिर जाता है »बाकी जो इसमें आपको ड्रम ब्रेक्स देहने को मिल जाती है ये HoaC want को दोनोमें फ्रंट और रियर में 131 mm की देहने को मिल जाती है तो 76,300 की आपका इसका एक शोरूम रहने वाला है अगर हम बात करें देली नमबर अभी के साब से इसका 92,000 रुपीज जो इसका on-road cost रहने वाला है So guys, I hope ए छोटी सी जो वीडियो है यह आपको पसंद आई होगी और जितनी भी इंफर्मेशन में बताने ही कोशिश करी है यह आपको समझाई होगी अगर वीडियो अच्छी लगी है तो आप लाइक कर दोना, शेर कर दोना, सस्क्राइब कर दोना हमारे चैनल को और बेल आकन को प्रेस करना तो बिल्कुल भी ना बोलें बाकि आज की वीडियो हमारी बनाने में हेल्प करी है यह अमन हीरो वालों ने करी है उनका शोरूम का डीटेल्स है यह आपको डिस्क्रिप्शन पर मिल जाएगा कांटक कर सकते हैं आई होप वीडियो पसंद आई होगी फिर मिलते हैं ऐसी और्बिन टेक्श्रिंग वीडियो के साथ अब तक के लिए जय हिंद जय बारत बाइगाइज